नमस्कार दोस्तों, आज का जो हमारा विषय है वह है, अगर तीसरी आंख जागृत हो रही है तो आपको कैसे पता लगेगा आपकी तीसरा नेत्र खुल रहा है, एक्टिव हो रहा है, तो उसके क्या संकेत हैं। तो उसके 9 बड़े ऐसे संकेत हैं जिससे आपको पता लग जाएगा कि आपकी तीसरा नेत्र खुल रहा है, जागृत हो रहा है। तो दोस्तों बढ़ते हैं अपनी वीडियोस में। आप सभी का हम स्वागत करते हैं अपने चैनल में आत्मा से परमात्मा का सफर। तो दोस्तों पहला पॉइंट है जो सूक्ष्म जगत में आपका प्रवेश होता है। जब आपका तीसरा नेत्र जाग जाता है, मीन्स छठी इंद्रिय आपकी जाग जाए, आपका तीसरा तिल जाग जाए, तब आपको सूक्ष्म जगत में आपका एक कनेक्शन बन जाता है। और आप जब उस सूक्ष्म जगत से कनेक्ट होते हो तो आप दिव्य आत्माओं के साथ भी जुड़ने लग जाते हो, एंजलों से भी आप जुड़ सकते हो, एंजल्स के साथ। तो इस तरह के आपको संकेत मिलेगा। दूसरा है पूर्व आभास होना। जैसे आप ध्यान या आज्ञा चक्र आपका एक्टिव होने लगता है तो आपको कई चीजें पहले ही पता लगने लग जाती हैं। जैसे आपके घर परिवार में कोई चीज होने वाली है या आपके मोहल्ले में कोई घटना घटने वाली है या आपके देश में कोई घटना घटने वाली है या विदेश में कुछ होने वाला है, घटित होने वाला है, तो आपको उसका पहले ही पूर्वाभास हो जाएगा। तीसरा है आपके जो भी बोलेंगे वो सत्य होना शुरू हो जाता है। अगर आप किसी को गुस्सा होकर कुछ बोल देंगे तो वो भी सत्य हो जाएगा, और अगर आप खुश होकर किसी को बोलेंगे वो भी सत्य हो जाता है। तो ऐसी स्थिति में आप जान लें कि आपका तीसरा नेत्र एक्टिव हो रहा है। और बाद में आप देखेंगे अगर आपको आपने किसी को कुछ कह दिया है और दुख आपने उसको कोई ऐसे दुख भरे अपशब्द बोल दिए, वो सत्य हो जाएगा, तो बाद में आपको उस चीज़ का दुख भी होगा, पछतावा होगा। और जो आप सच बोल दोगे और किसी का सही भी हो जाएगा तो आपको खुशी महसूस होगी। तो इसलिए इस चीज़ का भी अपने ध्यान रखना है, किसी को भी गलत नहीं बोलना है ऐसी स्थिति जब बने, क्योंकि आपकी कही हुई बात सत्य हो जाएगी।
और बाद में पछतावे के अलावा आपके पास कुछ नहीं रहेगा। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। इससे पहले अगर आप भी तीसरी आंख को, तीसरे नेत्र को खोलने में सफलता चाहते हैं तो उसके लिए आपको एकाग्र होना होगा। तो एकाग्र कैसे हों? तो जवाब है मेडिटेशन। तो एकाग्र होना अगर आप सीखना चाहते हैं तो मैं आपको KUKU FM पे एक wherever you go there you are book summary recommend करना चाहता हूं, जिससे आप एकाग्र होना सीखेंगे। यही वो चाबी है जो आपकी सफलता लगे ताले में को खोल देगी। एकाग्र होना इतना सरल भी नहीं, लेकिन इतना मुश्किल भी नहीं। Wherever you go there you are, इस किताब की समरी से आप खुद को अपने लक्ष्य की तरफ बिना भटके पहुंच सकते हैं। ये बुक समरी आपके तीसरे नेत्र को खोलने में बहुत ही सहायक सिद्ध होगी। तो दोस्तों, KUKU FM India का बेस्ट ऑडियो शो प्लेटफॉर्म है, जिसमें बहुत से टॉपिक आप कई भाषाओं में audio book and book summaries सुन सकते हैं। इसका जो एक साल का सब्सक्रिप्शन है वो 399 रुपये का है, लेकिन जो हमारे सब्सक्राइबर हैं उनमें से पहले 250 सब्सक्राइबर अगर हमारे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स के जो KUKU FM का लिंक है उससे इंस्टॉल करते हैं और स्क्रीन पे जो Coupon code दिया गया है आत्मा 50, ये यूज़ करेंगे तो आपको एक साल का सब्सक्रिप्शन 399 की जगह 199 रुपये का मिल जाएगा। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। चौथा पॉइंट है सपनों का सच हो जाना। आपको कई सपने इस तरह के आएंगे जो आप देखोगे कि ये आने वाले दिनों में वो सच हो जा रहे हैं, तो ये वो लक्षण है कि आपका तीसरा नेत्र खुल रहा है, जागृत हो रहा है। और नेक्स्ट दोस्तों पांचवा पॉइंट है भौतिक चीजों से आपका लगाव जो है वो खत्म होना शुरू हो जाएगा। जितनी भी आपकी ये पंच तत्व की वस्तुएं हैं इनसे आपका रिश्ता कटने लगेगा, टूटने लगेगा। आपका मन जो है इन चीजों में नहीं रहेगा। आपको घर, पैसा, बिजनेस, इन चीजों से आपका लगाव घटने लगेगा।
और आपको अनुभव होगा कुछ रंगों का, प्रकाश का अनुभव होना, अनहद नाद का सुनना, शून्य में प्रवेश, ये चीजें आपको अच्छी लगने लगेंगी। आपका रुझान इस तरफ ज्यादा बढ़ने लगेगा। और छठा है, आपका कोई भी मैसेज हो आप एक जगह से दूसरी जगह भी भेज पाएंगे। जैसे आप सोचेंगे इस बंदे को मैंने फ़ोन करना है, अभी सोच ही रहे होंगे, उसका रिवर्स उसी का फ़ोन आ जाएगा आपको। तो आप उसे कहोगे मैं तो अभी तुम्हें याद ही कर रहा था, तो उसने फ़ोन कर दिया आपको। तो ये इस तरह के आपके किसी और व्यक्ति को याद करोगे वो आपका आपके घर ही आ सकता है या आपके ऑफिस ही आ सकता है, आपकी शॉप पे आ सकता है मिलने के लिए आपको। इस तरह के कई आपके जो संदेश हैं वो ऑटोमेटिक उस बंदे के पास, उस पर्सन के पास पहुंचने शुरू हो जाएंगे। तो ये एक संकेत होता है। सातवां है, आपको दूसरे व्यक्ति का ऑरा दिखना शुरू हो जाएगा। लाल रंग का, पीले रंग का, नीले रंग का, वायलेट कलर का, तो अलग अलग तरह के जो ऑरा है हमारी बॉडी के, आपको वो दिखने शुरू हो जाएंगे। और आठवां है, सब कुछ आपको एक सा लगने लग जाएगा। हर वस्तु में आपको एक सी दिखाई देगी, आप भेद नहीं कर पाओगे। आपके पास कोई अमीर आया, गरीब आया, अच्छा बंदा आया, वो सब आपको एक समान लगने शुरू हो जाएंगे। जीव जंतुओं में भी आप उसी को देखोगे, पेड़ों में उसी को देखोगे। जैसे आपने देखा होगा एक पानी की बूंद है, जब उसे समंदर में मिला दो तो उस बूंद का अस्तित्व खत्म हो जाता है। इसी तरह आपका भी अस्तित्व उस समंदर में मिल जाएगा। आप एक हो जाओगे तो आपका खुद का अस्तित्व खत्म हो जाएगा। आप ऐसा फील करने लग जाओगे। तो नौवां है, ब्रह्म मुहूर्त में आपको अलग अलग तरह की आवाज़ें भी सुननी शुरू हो जाएंगी। आपकी अपने आप उस समय नींद टूट जाएगी। 3 से 5 बजे के बीच आपकी नींद अपने आप खुला करेगी और आपको कई दिव्य आवाज़ें सुनाई देनी शुरू हो जाएंगी। घंटियों की आवाज़, शंख की आवाज़, इस तरह की कुछ आवाज़ें भी आपको सुननी शुरू हो जाएंगी। लेकिन आपने इन चीज़ों का ध्यान रखना है। जब भी आप इस संकेत आपको मिले तो आपने दिखावा नहीं शुरू कर देना है भी मेरे कहने से ये हो जाता है, मेरे करने से वो हो जाता है। ऐसे दिखावे में मत पड़ें, चमत्कार दिखाने की कोशिश मत करें। जो चीज़ हो रही है वो अंदर ही रखें और इसमें आगे बढ़ते जाएं।
और दोस्तों, उम्मीद है दी हुई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे। अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो कर लें और बेल बटन को नहीं दबाया है तो प्रेस कर लें, ताकि हमारी आगे वाली वीडियोस आपको मिलती रहे। और जो भी आपके दोस्त मित्र हैं ध्यान साधना में आगे बढ़ना चाहते हैं, उन्हें ये वीडियोस आप शेयर ज़रूर करें ताकि वो भी इस ध्यान साधना में आगे बढ़ सकें। और हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो कर लें ताकि उसमें भी जो आपको टिप्स दिए जाते हैं ध्यान के ऊपर, कुछ बातें लिखी जाती हैं, बताई जाती हैं, वो आप ध्यान दें उसे भी। तो दोस्तों, जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में KUKUFM app का लिंक दिया गया है उसे क्लिक करके इंस्टॉल कर लें और wherever you go there you are book summary जरूर सुनें। इसी के साथ हम विदा लेते हैं। धन्यवाद।